आप भी blogging करना चाहते हैं, blogger पर अपनी नाम की वेबसाइट बनाना चाहते हैं, फ्री में वेबसाइट बनाना चाहते हैं और उससे पैसे कमाना चाहते हैं, लेकिन दोस्तों आपको बहुत सारी वीडियो देख चुके होंगे, समझ में नहीं आ रहा होगा कि कैसे होती है blogging और कैसे वेबसाइट बनाया जाता है फ्री में और कैसे गूगल के ज़रिए पैसे कैसे कमाया जाता है। यहाँ पर आपको मैं जितना भी चीज़ बताऊँगा वो टोटल टोटल फ्री है, मतलब कोई भी पेड नहीं करना है। और ये काम अपने आप मोबाइल से भी कर सकते हो और अपने आप Laptop से भी कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पर सिर्फ आपको अगर दिन के सिर्फ एक घंटा टाइम देते हो ना तो काफ़ी अच्छी इनकम यहाँ पर जनरेट कर पाओगे दोस्तों। और यहाँ पर अपने नाम की वेबसाइट कैसे बना है बनानी है blogger पे, और उसके बाद में उसे एडसेंस के साथ कनेक्ट कैसे करना है, पोस्ट कैसे लिखना है, गूगल में सर्च में कैसे लाना है, जैसे आप गूगल पे कोई नाम आपका सर्च करें तो आपकी वेबसाइट कैसे आएगी दोस्तों, ये सब चीज़ें आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं दोस्तों। जैसे कि हमारा फर्स्ट स्टेप वेबसाइट क्या होती है वो चीज़ आपको मैं डेमो थोड़ा दिखाऊंगा कि कैसे किस तरह की वेबसाइट बनाने पर रेवेन्यू जनरेट होता है दोस्तों। उसकी और दोस्तों ये फुल कोर्स है, blogging का फुल कोर्स है और इस पर बहुत सारे ज़्यादा वीडियो आएंगे, तो दोस्तों वीडियो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद में बताएंगे वेबसाइट कैसे क्रिएट किया जाता है दोस्तों, उसके बाद में पोस्ट कैसे क्रिएट किया जाता है, कनेक्ट google adsense से कैसे किया जाता है, उसके बाद में गूगल में सर्च में कैसे लाया जाता है, और उसके लास्ट में आपको बताऊंगा एडसेंस कैसे अकाउंट बनाया जाए जिससे हमारा से ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो पाए दोस्तों, जल्दी से जल्दी आपकी वेबसाइट अप्रूव हो पाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको हम बताते हैं। तो सबसे पहले चलिए आपको मैं दिखाता हूँ कुछ चीज़ें, जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मैं ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो, जैसे कि आप कोई भी वेबसाइट, दोस्तों टू टाइप की वेबसाइट होती है, एक होती है वर्डप्रेस पे, एक होती है blogger पे। blogger पे एक भी पैसा नहीं देना होता है और वर्डप्रेस पे आपको पैसे देने होते हैं, वो भी मंथली। आपको डोमेन का पैसा देना होगा और होस्टिंग का सर्वर का पैसा देना होगा दोस्तों। वहाँ आपको मैं दोनों वेबसाइट दिखाता हूँ और आपको मैं दोस्तों बता दूँ दोनों वेबसाइट में अर्निंग सेम ही होती है। एक जगह पर आपको पैसे देकर अर्निंग होगी, एक जगह पर फ्री में अर्निंग होगी। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि आप देख लीजिए शायरी एल पी एम, ठीक है, ये वेबसाइट है मेरी blogger पर और ये कितनी खूबसूरत वेबसाइट है, वे आपको देखेंगे, ठीक है। ये देख सकते हो ये blogger पर वेबसाइट है और ये देख सकते हो इस तरीके के इस पर आर्टिकल लिखे हुए हैं और कुछ नहीं, आर्टिकल कुछ नहीं, बस कॉपी पेस्ट मैंने किया है। और वर्डप्रेस की वेबसाइट भी दिखा देता हूँ, ये रही वर्डप्रेस की वेबसाइट। हाँ, इसको डिजाइनिंग किया जा सकता है, थीम्स चेंज किया जा सकता है, बहुत से लोग कमेंट करेंगे दोस्तों। ये इस तरीके से वेबसाइट है, यहाँ पर होस्टिंग का भी पैसा देना पड़ता है और डोमेन का पैसा देना पड़ता है, लेकिन यहाँ पर कुछ नहीं देना है और यहाँ से सिर्फ पैसे बनेगा, ठीक है दोस्तों। तो जहाँ पर पैसे भी नहीं देना है, अगर एक रुपया भी खर्चा नहीं होंगे तो हम उस चीज़ को आपको बताएंगे कि कैसे आपको इनकम जनरेट होगी। और दोस्तों अपना एडसेंस अकाउंट दिखाते हैं। इस मंथ में मैंने तीन सौ पैंतालीस डॉलर बनाए हैं और सेवन डेज में मैंने तीन सौ इकतालीस डॉलर, मतलब ऐसा दोस्तों है कि मैं मेरे पास कई सारे एडसेंस अकाउंट है, तो एक एडसेंस में छः सात दिन काम करता हूँ, एडसेंस लोड कर लेता हूँ चार पाँच सौ डॉलर, उसके बाद मैं बंद कर देता हूँ, क्योंकि जानते हो दोस्तों एड लिमिट लग जाता है, ऊपर से कभी कभी डिसेबल भी हो जाता है। तो मैं पाँच सौ डॉलर मिनिमम एक अकाउंट में बनाता हूँ और इस तरीके से कई सारे एडसेंस अकाउंट हो उस तरीके से बनाता हूँ दोस्तों। और ये आप देख सकते हो, मैं आपको नीचे दिखा देता हूँ। तो आप भी अगर छोटा मोटा काम, मैं आपको पूरा प्रोसेस बताता हूँ। चलिए मैं आपको बताता हूँ सिंपल से, ठीक है। सिंपल से अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ब्राउज़र को ओपन करने के बाद में यहाँ पर आपको लिखना है blogger, blogger लिख देना है। blogger लिखने के बाद में ये देख सकते हो website create a unique and beautiful blog, ठीक है। blogging और ये blogger एक ही है, ठीक है फ्रेंड्स। जो बहुत लोग कहेंगे blogging करना है तो ये blogging यही होता है, अपने नाम के एक वेबसाइट बने, जैसे कि आप उस पर कोई प्रकार के आर्टिकल डाल सकते हो। आपको एग्जांपल के तौर पे दिखाता हूँ, आपको समझ में भी आएगा। जैसे बहुत लोग मूवी के शौकीन होते हैं, गाने के शौकीन होते हैं, तो गाने के अगर शौकीन है तो लिरिक डालिए। बहुत सारी लिरिक वेबसाइट हैं, जैसे तुम ही हो, जैसे लिरिक, ठीक है। देखिए मैं लिरिक सर्च किया और देख सकते हो ये वेबसाइट आ चुकी है और इस वेबसाइट पे काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक होगी। इसमें ट्रैफिक मैं दिखाता हूँ आपको, ट्रैफिक दिखाता हूँ एक सेकेंड कि ट्रैफिक इस तरह की वेबसाइट में ट्रैफिक कितनी होती है। इस बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है, मतलब आप सोच भी नहीं सकते हो, ठीक है। और मैं दो चीज़ चीज़ दिखाऊंगा जिससे आपको आइडिया मिल जाएगा कि आप किस टॉपिक पे काम कर सकते हो। देखो तुम ही हो, ठीक है। मैं इस पे ट्रैफिक पे क्लिक करता हूँ, जहाँ से यहाँ से ट्रैफिक चेक कर सकते हो। इस वेबसाइट में ट्रैफिक तीन लाख की ट्रैफिक है, मतलब तीन लाख की ट्रैफिक तो अर्निंग सोच सकते हो कितनी ज़्यादा होगी। और टोटल का टोटल इंडिया की ट्रैफिक है और सर्च इंजन है, ऑर्गेनिक ट्रैफिक है, ठीक है दोस्तों। अब मैं आपको बताता हूँ, बहुत लोग मूवी के शौकीन होते हैं तो मूवी रिव्यू, जैसे गदर, गदर टू मूवी, जैसे full movie full movie download, लेकिन डाउनलोड नहीं होगी। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, देखो अब ये रही ना, इस पर देखो दो दिन पहले इसने पोस्ट लिखा है, लेकिन ये सिर्फ मूवी के बारे में बताया गया है। मैं इस पर ऐड भी दिखा देता हूँ कि एडसेंस के ऐड भी शो हो कर रहे हैं। तो इस तरीके के भी आर्टिकल डाल के आप काफ़ी ज़्यादा इनकम जनरेट कर सकते हैं फ्रेंड, ठीक है। ये देख सकते हो एडसेंस के ऐड है, ये देख सकते हो एडसेंस के ऐड, और इस पर ट्रैफिक देख सकते हो कितना है ज़्यादा, ये देख सकते हो पाँच हज़ार ट्रैफिक थे, उसके बाद में सीधे तीन लाख ट्रैफिक पहुंच गई है। तो इस तरीके से ट्रैफिक जनरेट होती है, इस तरीके से आप काफ़ी ज़्यादा इनकम रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। चलिए अब ये सारी चीज़ें हो गई, अब चलिए पूरा प्रोसेस बताते हैं कि आपको कैसे क्या करना है, ठीक है। सबसे पहले आपको गूगल पे जाके blogger सर्च करना है। अब अपने नाम की वेबसाइट चलिए बनाना सिखाते हैं स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। सबसे पहले आपको करना है blogger पर blogger सर्च करना है, blogger डॉट कॉम पे चले जाना है। ये गूगल का बनाया हुआ है जहाँ पे लोग फ्री में वेबसाइट बना लेते हैं और फ्री में सब कुछ कर लेते हैं। यहाँ पे क्रिएट your blog पर क्लिक करेंगे। क्रिएट ब्लॉग पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर अपना ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लेना है। जिस ईमेल आईडी सेलेक्ट करना वो लिख लेना, बहुत लोग भूल जाते हैं, पूरी मेहनत चली जाती है। यहाँ पर पासवर्ड लिख देना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे।
अब यहाँ पर दोस्तों यहाँ पे नेम दे देना है, जैसे यहाँ पर कोई भी नेम दे सकते हो, मतलब अपनी अपना नेम देना चाहते हो या अपने ब्लॉग का नेम देना चाहते हो, जैसे टेक, जो भी नेम देना चाहो, जैसे मैं आ, ये दे दिया मैंने, ठीक है। अब यहाँ पर एड्रेस, एड्रेस मतलब आपका जैसे Mukesh L P M dot com, Shayari L P M dot com, वैसे आपको यहाँ पर क्या रखना है वो रख, रख, रखना है, सम वन टू, ठीक है। और यहाँ पे देखो ये अवेलेबल अगर दिखा रहा है ना, जैसे मान लो मैंने ये डाला, अब मान लीजिए ये लेना चाहते हो और रेड है तो ये नहीं मिल सकता, ये पहले से किसी ने ले चुका है, ठीक है। वैसे यहाँ पर आपको चेंज कर देना है, जैसे मैं यहाँ चेंज कर देता हूँ, ठीक है, चेंज कर दिया। ये देख सकते हो ये इस नाम के हमें वेबसाइट मिल सकती है, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको कुछ ना कुछ चेंज करना होगा और सरल नेम रखिएगा ताकि ज़्यादा सरल रहे, ठीक है, लोगों को याद भी हो जाए। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे डिस्प्ले नेम, जैसे कि ऑथर नेम, यहाँ पर ऑथर नेम अपना नाम यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। फिनिश पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो ये ब्लॉग बन चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर विजिट ब्लॉग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारा ब्लॉग भी दिख जाएगा और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, देख सकते हो, ठीक है। ये रहा dot com blogspot dot com, ठीक है। यहाँ पर पोस्ट एक भी नहीं लिखा गया है, तो पोस्ट कैसे लिखना है वो भी आपको बताता हूँ। उससे पहले आपको थीम्स चेंज करनी है, क्योंकि ये ब्यूटीफुल थीम्स नहीं है, इस पर एडसेंस जल्दी अप्रूवल नहीं मिलता है, ठीक है दोस्तों। तो सिंपल से थीम्स में जाएंगे, थीम्स में जाने के बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे, एडिट एच टी एम एल पर क्लिक करेंगे और इस कोड को कंट्रोल ए करेंगे या फिर सिलेक्ट कर लेंगे किस प्रकार। उसके बाद में उसके बाद में दोस्तों आपको सिंपल से गूगल पर जाना है और यहाँ पर आपको लिखना है blogger टेम्पलेट, ठीक है, blogger टेम्पलेट लिखेंगे और यहाँ पर बहुत सारी वेबसाइट आ जाएंगी और यहाँ कहीं से भी आप टेम्पलेट डाउनलोड करके अपनी वेबसाइट पर अपलोड कर देंगे। और जितनी भी ये टेम्पलेट हैं ये सभी अच्छी हैं। थीम्स कैसे चेंज करना है वो भी आपको बताते हैं blogger में। जैसे कि आपको ये थीम्स पसंद आई तो इस पर क्लिक करना है इस प्रकार, और क्लिक करने के बाद में तो डाउनलोड लिखा है, डाउनलोड पर क्लिक कर देंगे और ये डाउनलोड हो जाएगा। देख सकते हो डाउनलोड होने के बाद में इसे ओपन करते हैं। जैसे कि दोस्तों ये रही, डाउनलोड हो चुकी है, इसको ओपन किया। एक्स एम एल देख सकते हो इसमें कहाँ पे लिखा है एक्स एम एल, ये रही एक्स एम एल ये लिखा है। इसको इस तरीके से ओपन कर सकते हो या फिर यहीं से डायरेक्टली अपलोड कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे अपलोड करना है। अगर आप यहाँ से बैक करोगे और यहाँ पर आपको देख सकते हो लिखा होगा रीस्टार्ट, इस पर आप क्लिक करोगे, उसके हमने अपलोड पे क्लिक करोगे और अपने मोबाइल से कहीं से भी जाना है और देखो सारे ब्लर हो जाएंगे, जो अपलोड करना है वही सिर्फ ओपन रहेगा। इस पर क्लिक करेंगे, अपलोड पे क्लिक करेंगे, ये थीम्स आपकी चेंज हो जाएगी। तो इस तरीके से, या फिर वहाँ पे जाकर दूसरा ऑप्शन बताता हूँ, इसको इस तरीके से ओपन करना है, ओपन सॉरी एडिट ऑप्शन में ओपन करना है टेक्स्ट, ठीक है। ये थोड़ा लंबा प्रोसेस है, इस तरीके से कॉपी करेंगे और उसके बाद में यहाँ पेस्ट कर देंगे, लेकिन इसमें कोड नहीं रहता है ज़्यादा अच्छे से, तो वो ज़्यादा बेस्ट है जो मैंने आपको अभी बताया, ठीक है। अब इसे कट कर देंगे और अपनी वेबसाइट को व्यू करके देखते हैं कि चेंज हुआ कि नहीं हुआ। उसके बाद में यहाँ पर मैंने व्यू किया तो ये देख सकते हो ये सब कुछ चेंज हो चुका है। इसमें ये जो लिखा है और ये जो टाइटल लिखा है ये सब कुछ चेंज कर सकते हो। कहाँ से मैं आपको बता देता हूँ। लेआउट में जाना है और यहाँ पे आपको सबसे पहले ये देख सकते हो सब कुछ यहाँ पे चेंज करने का ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो ये देख सकते हो ये अपना यहाँ पर नेम डाल देना है जो भी है, और यहाँ पे लोगो लोगो भी अपना डाल देना है, देख सकते हो अबाउट अस, कॉन्टैक्ट अस, ये सारे चीज़ बनाना है। मैं आपको दिखा देता हूँ कैसी वेबसाइट तैयार होती है ताकि आपको पता चल पाए कि आखिर में एक्चुअली वेबसाइट आपको कैसे तैयार करना है। देखो ये Shayari L P M dot com पर जाएंगे और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। देखो जैसे कि यहाँ पर ये home, about us, contact us, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने देख सकते हो about us, contact है, privacy policy, cookies, terms and condition, ये सब डालना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों, तभी आपकी वेबसाइट अप्रूवल मिलेगा, उसके बाद में आप अर्निंग कर पाओगे दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ ये कैटेगरी हो गई, यहाँ पर एक कैटेगरी मैंने डाल दिया है। नीचे आएंगे, देखो अब यहाँ पर मैंने अपने सोशल मीडिया का यहाँ पर सब चीज़ डाल दिया है, ठीक है। और नीचे आएंगे थोड़ा सा, ये कैटेगरी देख सकते हो डाल दिया है, ये एक ऐड को हटाते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हो home, about us, contact us, ये आपको डालना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। सबसे पहले आप यही डालिए, कैसे कहाँ से ये बनाना है ये भी आपको बता देता हूँ। एक मैं आपको बताऊँगा, बाकी आप बना लीजिएगा, ठीक है। सिंपल से आप गूगल पे जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे प्राइवेसी प्राइवेसी पॉलिसी जनरेटर, ठीक है। और ये रही वेबसाइट जहाँ पे आप फ्री में जनरेट कर सकते हो। अपनी वेबसाइट का नेम यहाँ कॉपी कर लेंगे, ये नेम, ठीक है, ये कॉपी कर लेंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे और यहाँ पर यू आर एल पेस्ट कर देंगे, पूरा का पूरा यू आर एल ही पेस्ट कर देना है। यहाँ पे यू आर एल पेस्ट कर देंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, यस पे क्लिक कर देंगे, यस पे क्लिक कर देंगे और यस पे क्लिक कर देंगे। सॉरी, ये नीचे क्यों नहीं हो रहा है साला, एक सेकेंड, ये इसके आगे, एक सेकेंड, इसको बड़ा करना पड़ेगा। ये रहा, नीचे है और नीचे हो जा, ये ये बटन है, ठीक है। अब यहाँ पर अपनी कंट्री इंडिया सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद में कुछ भी सिलेक्ट हो जाए कोई दिक्कत नहीं, ईमेल ईमेल डाल देना। ईमेल डालने के बाद में उसके बाद में जनरेट प्राइवेसी पर क्लिक कर देंगे, ये आपकी वेबसाइट के नेम से ये जनरेट हो जाएगी, ठीक है। यहाँ से कॉपी कर लेंगे इस तरीके से, मैं आपको बता देता हूँ, एक मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी आप कर लीजिएगा, ठीक है। ये यहाँ से हमने कॉपी कर लिया इस तरीके से, सॉरी ये कॉपी कर लीजिए, यहाँ से पूरा कॉपी हो जाएगा, काम ही ख़त्म। अब यहाँ पर आपको पेज में ये privacy policy, terms and condition, about us, ये आपको पेज में डालना है। नेक्स्ट इस पर क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करने में यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये आपका कोड कॉपी हुआ है ना, ये डाल दीजिएगा और देख सकते हो ये हो गया, ठीक है। अब आपको ये कॉपी कर लेना है यहाँ से और ये यहाँ डाल देना यहाँ पे, पब्लिश पे क्लिक कर देंगे। अब ये कॉपी कर लेना है, ठीक है, कॉपी कर लेंगे, कॉपी लिंक है, कॉपी लिंक करेंगे, लेआउट में जाएंगे। अब यहाँ पे दोस्तों यहाँ पर प्राइवेसी पॉलिसी बना देंगे। सिंपल से क्या करेंगे, देखो यहाँ पे एक, देखो इनको एडिट करना चाहते हो या फिर नया ऐड, यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे यू आर एल डाल देंगे और यहाँ पे लिख देंगे, अरे सॉरी, उसके बाद में यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे, सेव पर क्लिक कर देंगे। ये देख सकते हो अभी मैं रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ पे आ जाएगा, ये देख सकते हो आ चुका है। इस पर जब क्लिक करेंगे, अगर जैसे मान लो गूगल के पास ये गया सिस्टम तो ये उनको ये दिख जाएगा, उसके बाद में आपको अप्रूवल मिलेगा। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, अब आपको आर्टिकल डालना है। आर्टिकल आपको पेज में नहीं डालना, पोस्ट में डालना है। यहाँ पर आर्टिकल आपको लिखना है। यहाँ पर आर्टिकल आप जिस प्रकार लिखना चाहो या फिर कोई इमेज वाली वेबसाइट बनाना चाहो तो यहाँ पर इमेज का नेम लिखना है। जैसे यहाँ पर बहुत लोग इमेज वाली वेबसाइट पे बहुत जल्दी अप्रूवल मिल जाता है, मैंने देखा है दोस्तों। और बहुत लोग जैसे यहाँ पर डॉग का, अब यहाँ पर डॉग के कई सारे इमेज डाल दीजिए, पब्लिश कर दीजिए, उसमें आपको लिखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आप इमेज कहाँ से अपलोड करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, अपलोड your computer, आपके मोबाइल में भी यही सिस्टम आएगा। अपलोड इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपलोड कर दीजिएगा सिंपल से। इस तरीके से अपलोड करेंगे। अपलोड करने के बाद में यहाँ पर आपको लेबल देना है, जैसे डॉग, ठीक है, पब्लिश पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। इस तरीके से आपका एक पोस्ट रेडी हो गया, आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। देख सकते हो इस तरीके से आपको पोस्ट देखने को मिल गया। अब आपको एक ही पोस्ट डाल के गूगल एडसेंस के लिए अप्लाई नहीं करना है, कम से कम तीस पोस्ट होने चाहिए गो आपके ब्लॉग पर, ठीक है। तीस पोस्ट होने चाहिए, तीस पोस्ट के अंदर भी कंटेंट अच्छा खासा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने एक ही एक ही फ़ोटो अपलोड करके आपने अप्रूवल के लिए डाल दिया, ऐसा तब अप्रूवल आपको नहीं मिलेगा, ठीक है फ्रेंड्स। आपको अच्छा खासा इसमें कंटेंट डालना है। अब आपको उसके मान लीजिए आपने कंटेंट अच्छा खासा डाल दीजिए, आपने तीस पोस्ट डाल दिए, आपने पेज भी बना लिए, privacy policy, terms and condition सबके पेज बना लिए, ठीक है। उसके बाद में क्या करना होता है ये भी आप जान लीजिए। उसके बाद में आपको अपनी वेबसाइट को गूगल सर्च कंसोल में कनेक्ट करना होता है। मैं आपको बताता हूँ कैसे कनेक्ट करना है, ये भी बताता हूँ। गूगल सर्च कंसोल, ठीक, लिखेंगे इस प्रकार और ये देख सकते हो आ चुका है, इस पर क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद में ये देख सकते हो आ चुका है। यहाँ पर अपनी जब वेबसाइट को ऐड करोगे ना तभी आपकी गूगल में सर्च में आएगी। अब सिंपल से हम अपने यू आर एल को कॉपी कर लेंगे, यहाँ से कॉपी करने के बाद में यहाँ पे डाल देंगे इसमें, और कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। अब ये वेरिफिकेशन हो रहा है, देख सकते हो वेरीफाइड हो चुका है। गो प्रॉपर्टीज पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे दो तीन स्टेप हैं वो भी आपको मैं बता देता हूँ। यहाँ पे गॉट it पर क्लिक करेंगे, सेटिंग पर क्लिक करेंगे, सेटिंग पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये देख सकते हो H T M L tag है, इसको कॉपी करेंगे और यहाँ पे जाएंगे, थीम्स में जाएंगे, इस पे जाएंगे, इस पे जाएंगे, मतलब थीम्स में एडिट करेंगे और ये हेडर में यहाँ पर पेस्ट कर देंगे बस, और कहीं नहीं कुछ नहीं करना। यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। सक्सेसफुली अपडेट हो चुका है। पैक करेंगे और यहाँ पे जाएंगे, वेरीफाइड पे क्लिक करेंगे, ये वेरीफाइड हो जाएगा। तो मान लीजिए कि आपने सही सक्सेसफुली, ये देख सकते हो दो चीज़ें हो चुकी हैं। आपने साइट को गूगल सर्च कंसोल में डाल दिया है, लेकिन आपकी वेबसाइट में कौन कौन से पोस्ट गूगल के सर्च कंसोल सर्च में आए ये आपको इसको बताना है। तो कैसे बताना है, यहाँ पे जाएंगे, सेटिंग में जाएंगे, नीचे इस प्रकार स्क्रॉल करेंगे, ठीक है दोस्तों, स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर सॉरी सॉरी कहाँ गया यार, आजा। अब दोस्तों इसे ऑन कर देना है, ठीक है, इसे ऑन कर देंगे। आपने यहाँ पर मेटा को सर्च को ऑन किया। अब यहाँ पर आपकी वेबसाइट किस टाइप की है, जैसे आपने ब्लॉग की टाइप की है, मतलब आपकी जिस टाइप के, जैसे आप क्रिकेट के बारे में कुछ लिखना चाहते हो तो क्रिकेट यहाँ पे लिखेंगे, मैच लिखेंगे, ठीक है, टुडे क्रिकेट लिखेंगे, ठीक है। इस तरीके से आपको टैग यहाँ पे इस तरीके से बनाकर सेव कर देना है। आपकी जैसे ब्लॉग है किसी खाने के बारे में, फूड के बारे में, किसी चीज़ के बारे में आपको बता रहे हो तो वो यहाँ पर आपको इस प्रकार डालना है। उसके बाद में नीचे आएंगे और यहाँ पर robot dot T X T यहाँ पर ऑन कर लेना, ये ऑफ होगा, इसे ऑन इस प्रकार करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर इस चीज़ को पेस्ट कर देंगे। आप लिख लीजिए एक बार, देख लीजिए, ये आपको लिखना है, ठीक है, ध्यान से देख लीजिए, ठीक है, ये लिखना है। उसके बाद में नीचे ये लिखना है, उसके नीचे यहाँ पर अपनी वेबसाइट का लिंक देना है, ठीक है। मैं लिंक दे देता हूँ, एक सेकेंड, ये रही वेबसाइट का लिंक, कहाँ गई, अपनी वेबसाइट का लिंक दे दिया है। उसके बाद में यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देना है। सेव पर क्लिक कर देंगे। अब ये आपकी वेबसाइट के हर एक पेज, हर एक पोस्ट को गूगल में सर्च कंसोल में लाएगा, उसके बाद गूगल सर्च में दिखने लगेगा। उससे पहले क्या करना है, आपको यहाँ पर सर्च गूगल सर्च कंसोल में जाना है, साइट मैप पर क्लिक करना है। यहाँ पे लिखना है साइट मैप डॉट, एक सेकेंड मैंने क्या लिखा था यहाँ पे, एक्स एम एल, ठीक है, एक्स एम एल यहाँ पे लिखना, एक्स एम एल, ठीक, site map dot X M L, submit पर क्लिक कर देंगे। सबमिट पर क्लिक करके देख सकते हो सक्सेसफुली हो चुका है। और ये देख सकते हो स्टेटस आपको यहाँ पे सक्सेसफुली दिखना चाहिए, ठीक है, तब ये आपका वेबसाइट गूगल में इंडेक्स करेगा, ऐसे नहीं इंडेक्स करेगा वीरू। गूगल का सर्च कंसोल का काम खत्म हो चुका है दोस्तों, ठीक है। अब आपको सिर्फ सिर्फ दोस्तों जब आपने वेबसाइट पे अच्छे खासे आर्टिकल लगा लिए, अच्छे खासे सब कुछ कर लिया, सब कुछ कर लिया, टू जेड काम कर लिया, ठीक है फ्रेंड्स। अब आपको अर्निंग पे क्लिक करना है। यहाँ पे लिखा है क्रिएट गूगल एडसेंस अकाउंट, यहाँ पे क्रिएट गूगल एडसेंस अकाउंट पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर अपनी वेबसाइट का नेम डाल ही दिया है, यस पे क्लिक कर दीजिए। करने में यहाँ पर यहाँ पर हमेशा कंट्री इंडिया ही सिलेक्ट करना याद रखना। तन थोड़ी सी भी गलती की तो आप अकाउंट गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर दिया, उसके बाद में सेटअप एडसेंस अकाउंट पर क्लिक कर दीजिए। और ये बात दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये मैं आपको एडसेंस अकाउंट बनाना बता रहा हूं, लेकिन आपको ये करना है पहले, आपको सबसे पहले यहाँ पर तीस आर्टिकल डालना है, बीस आर्टिकल डालना, उसके बाद में एडसेंस अकाउंट बनाना है, तब आपकी वेबसाइट रिव्यू में जाएगी। ऐसे नहीं आपने आज ही अकाउंट बनाया, आज ही एडसेंस के पास साइट भेज दिया कि हमें अप्रूवल चाहिए, तो आपका डिसअप्रूव हो जाएगी, ठीक है फ्रेंड्स। आपको वेट करना है, ऐसा नहीं होता है कि आप आज ही सब कुछ कर दिया आज ही सब कुछ हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ पर आपको साइट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर रिक्वेस्ट रिव्यू दिख रहा है, यहाँ पर अप्रूवल दिखेगा, आपकी साइट अप्रूव हो जाएगी। मैं आपको कैसे वो दिखता है तो आ चुके हैं। उसके बाद में यहाँ पे देख सकते हो, ये देख सकते हो रेडी यहाँ पे दिखेगा, रेडी दिखेगा अभी ग्रीन कलर में, ठीक है। ये आपकी मतलब आपकी साइट अप्रूव हो गई फ्रेंड्स। तो इस प्रकार से अपनी blogging की जर्नी स्टार्ट करनी है। बहुत मैंने सिंपल से तरीके से बताया है, बस आपको इसमें डेली के डेली पोस्ट डालना है, वो भी यूनिक आर्टिकल डालना है। किसी दूसरी वेबसाइट का कॉपी करके डालोगे तो गूगल पकड़ लेगा और आपको अप्रूवल नहीं देगा। अगर आप दिन के मतलब दोस्तों अगर देखो बहुत लोग क्या करते हैं, मैं आपको बता देता हूँ सीक्रेट चीज़ें। आप एक वेबसाइट पे नहीं काम करिए, आप दो वेबसाइट पे काम करिए। एक नई वेबसाइट तो अप्रूव हो ही जाएगी, ठीक है, और दोनों वेबसाइट पे अलग अलग तरीके से काम करिए, ठीक है फ्रेंड्स। और अगर अप्रूव हो गई, अगर आप उस पर काम नहीं करना चाहते तो उस साइट को बेच सकते हो। आपने देखो मैं आपको बता दूं, blogger वाली वेबसाइट दस हज़ार में बिकती है, दस हज़ार में blogger वाली वेबसाइट बिक जाती है अगर आप बेच पाओ तो। मान लो आपने दो वेबसाइट पे काम किया और आपकी वेबसाइट अप्रूव हो गई, तो आपने बीस हज़ार का काम कर लिया अभी सात आठ दिन में, क्योंकि सात आठ दिन में आप तीस आर्टिकल आराम से लिख दोगे। दो वेबसाइट पे साठ आर्टिकल लिखना है, दिन के अगर पाँच आर्टिकल लिखोगे ना तो तीन चार दिन में लिख डालोगे पूरे आर्टिकल, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से बहुत लोग क्या करते हैं कि वो लोग blogging नहीं करते हैं, सिर्फ एडसेंस अप्रूवल करके लोगों को बेचते रहते हैं, बेचते रहते हैं। बहुत इनकम है भाई, बहुत इनकम है इसमें। तो thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए। अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करिए और दोस्तों के पास शेयर करिए। Thank you.